ध्यान देने योग्य बहुत ज़रूरी बातें। सबसे पहले है, बालों में तिल का तेल लगाएं तो बाल कभी नहीं झड़ेंगे। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में बाल आना शुरू भी हो जाएंगे, इसीलिए तिल का तेल बालों में ज़रूर लगाना चाहिए। नंबर दो, आपका बच्चा छोटा है तो उसको रोज़ तिल के तेल की मालिश करनी चाहिए। तिल का तेल बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। खासकर ठंड में रोज़ तिल के तेल की मालिश करने से बच्चे की सेहत अच्छी बनी रहती है। नंबर तीन, गाजर के जूस में शहद और नमक मिलाकर पीने से आंखों की कम हुई रोशनी भी वापस आने लगती है। नंबर चार, चुकंदर में आयरन की मात्रा बहुत अधिक होती है, इसीलिए अपने खाने में रोज़ चुकंदर ज़रूर शामिल करें। नंबर पाँच, मेहंदी को कलर आने तक ही लगाना चाहिए। ज़्यादा देर तक मेहंदी को लगाकर नहीं रखना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा देर तक अगर बालों में मेहंदी लगी रहती है तो वह बालों की नमी को सोख लेती है और आपके बाल ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। नंबर छः, यदि आपको मच्छर काट लेते हैं और खुजली होती है तो उस जगह पर आप साबुन लगा सकते हैं, उसके बाद वॉश करें, खुजली नहीं होगी। नंबर सात, एक गिलास दूध में एक चम्मच गाय का घी और मिश्री मिलाकर पीने से दिमागी कमजोरी, शारीरिक कमजोरी और हड्डियों की कमजोरी दूर होने लगती है। नंबर आठ, ठंडा पानी पीने से बचना चाहिए, हमेशा गुनगुना पानी ही पिएं। अगर आप गुनगुना पानी नहीं पी सकते तो आपको रूम टेम्परेचर पे जो पानी होता है वो पानी ही पीना चाहिए। नंबर नौ, उल्टा लेटकर कभी भी नहीं सोना चाहिए, इससे आपको हार्ट अटैक का खतरा 80% तक बढ़ सकता है। नंबर दस, अगर हम काले जीरे के तेल से मसाज करें तो हड्डियां मजबूत बनती हैं। नंबर ग्यारह, जो औरतें पैरों में चांदी की पायल पहनती हैं उनकी हड्डियां मजबूत रहती हैं और पैरों का दर्द भी गायब हो जाता है। नंबर बारह, मूली के पत्ते खाने से पेट की परेशानी खत्म होने लगती है। नंबर तेरह, एक सेब खाकर ऊपर से एक गिलास दूध पीने से आपको कभी भी कोई बीमारी नहीं हो सकती, साथ ही आप हमेशा जवान भी बने रहेंगे। चौथा नंबर देख लेते हैं दोस्तों, यदि आपके शरीर में कहीं पर भी अगर कोई कट लग गया है तो वहाँ पर आप हल्दी का लेप लगाएं, इससे आपका खून बहना भी बंद हो जाएगा और घाव जो है, आपको जो चोट लगी है वह जल्दी से भरने लगेगा। नंबर पंद्रह, यदि आपके शरीर में दाद, खाज, खुजली, फोड़े फुंसी हो रखी है तो आप सुबह नीम की पत्तियां जरूर चबाया करें, इससे आपका खून साफ होने लगेगा। साथ ही जो भी बीमारियां आपके शरीर में इस तरह के इन्फेक्शंस हो गए हैं, स्किन इन्फेक्शंस हो गए हैं, वो दूर होने लगेंगे। नंबर सोलह, अगर आपको चेचक के दाग हैं तो इन पर रोज़ नारियल के तेल की हल्के हाथों से मसाज करें। नंबर सत्रह, आपके नाक से अगर खून बहता है तो एक छोटे से मिट्टी के बर्तन में मिश्री और बादाम को अलग-अलग भिगो दें, फिर अगली सुबह बादाम के छिलके हटाकर मिश्री और बादाम का पेस्ट बना लें और सुबह-सुबह पी लें। यह शरीर में इतनी ठंडक पैदा करता है कि वापस आपके नाक से कभी भी खून नहीं बहेगा। नंबर अठारह, यदि बार बार हिचकी आ रही है तो थोड़ी सी हींग को गर्म करके सूंघें, इससे आपको हिचकी आना बंद हो जाएगी। नंबर उन्नीस, यदि रात में नींद नहीं आती तो प्याज का सेवन ज़्यादा करना चाहिए, इससे आपको नींद आने लगेगी। नंबर बीस, बुखार हो रहा हो तो हींग को पानी में मिलाकर हाथ पर लगाने से बुखार में आराम मिलता है। छोटे बच्चों के भी आप इस तरह का लेप कर सकते हैं हाथों और पैरों पर। नंबर इक्कीस, जो लोग रोज़ भिंडी का सेवन करते हैं उनको दिल की बीमारियों से खतरा कम रहता है। नंबर बाईस, महीने में एक बार मिक्सी में नमक डालकर चलाने से जो आपके मिक्सी के ब्लेड्स हैं वो शार्प हो जाते हैं। नंबर तेईस, पालक, मेथी और सरसों इनको सूखने से बचाने के लिए इनको अलग-अलग पॉलीथीन बैग्स में ही रखना चाहिए। नंबर चौबीस, आपको कम सुनाई देता है तो उंगली पर नारियल तेल लगाकर कान में फेरें, इससे आपको सुनाई देने लगेगा। नंबर पच्चीस, काले अंगूर हमारे लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं, इसके खाने से पेट हमेशा ठीक बना रहता है। नंबर छब्बीस, हरी शिमला मिर्च खाने से मोटापा नहीं आता। नंबर सत्ताईस, खून को गाढ़ा होने से बचाने के लिए आपको रोज़ एक्सरसाइज करनी चाहिए। आप कम से कम पंद्रह मिनट एक्सरसाइज, योगा, जुम्बा, जो भी आपको अच्छा लगता है, जिसमें कंफर्टेबल है, वो ज़रूर करें। नंबर अट्ठाईस, हाथों से कपड़े धोने से दिल मजबूत होता है और हाथों की मांसपेशियां भी मजबूत बनती हैं, इसीलिए कपड़े हमेशा हाथों से धोने की कोशिश करनी चाहिए। नंबर उनतीस, जब सर में दर्द हो रहा हो तो हल्के हल्के हाथों से गुनगुने तेल की मालिश करनी चाहिए। स्लो म्यूजिक सुनना चाहिए, इससे सर दर्द में आपको आराम मिलेगा। नंबर तीस, किडनी स्टोन से बचना है तो रोज़ तरबूज खाना चाहिए, यह बहुत फायदेमंद होता है। नंबर इकतीस, हमेशा खाली पेट नहाना चाहिए, इससे आपको बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। नंबर बत्तीस, यदि आपके दांत में दर्द है तो एक लौंग अपने दांतों में रख लें, आपको आराम मिलेगा। नंबर तैंतीस, दांतों में अगर पीलापन हो तो नमक के पानी से आपको कुर्ला करनी चाहिए। नंबर चौंतीस, जो महिलाएं कमरबंद पहनती हैं उनको कभी भी कमर दर्द नहीं होता और डाइजेस्टिव सिस्टम भी उनका स्ट्रॉन्ग बना रहता है। नंबर पैंतीस, अगर आपके शरीर में आयरन की कमी है तो आपको पोहे खाने चाहिए। नंबर छत्तीस, अगर बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता या दिमाग कमज़ोर है तो आप बच्चों को दो चम्मच भीगी हुई चने की दाल खिलाएं, इससे उनका जो दिमाग है वो तेज होने लगेगा, पढ़ने में उनका मन भी लगेगा। आप गुड़ के साथ भीगी हुई दाल खिला सकते हैं। नंबर सैंतीस, जो औरतें सर्दियों में दूध में जैतून का तेल मिलाकर अपने चेहरे पर मसाज करती हैं, इससे उनका चेहरा सॉफ्ट और चमकदार बना रहता है। साथ ही दूध और जैतून का तेल से हाथ पैरों की मालिश भी आप कर सकते हैं, इससे आपके हाथ पैर फटेंगे भी नहीं। नंबर अड़तीस, अगर आप तिल के तेल में लहसुन की कलियों को पीसकर बच्चों या फिर बड़ों के शरीर पर मालिश करते हैं तो इससे उनको ठंड, जुकाम, खांसी, कफ और हड्डियों के दर्द जैसी समस्याओं में काफ़ी आराम मिलता है। नंबर उनतालीस, बच्चों को खाली पेट दही खिलाने से उनका दिमाग तेज होता है और शरीर में खून की कमी भी नहीं रहती। नंबर चालीस, तुलसी के बीज को पानी में भिगोकर खाने से मानसिक तनाव कम होता है। यह शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। नंबर इकतालीस, यदि आप खुजली की समस्या से परेशान हैं तो सरसों के तेल में सात से आठ लहसुन की कलियाँ काली होने तक पका लें, ठंडा होने के लिए रख दें, फिर उसमें थोड़ा सा नमक मिला लें। पूरे शरीर पर इस जो आपने पेस्ट बनाया है, जो मटेरियल बनाया है, इससे मालिश करें। इससे जो आपकी खुजली की समस्या है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। नंबर बयालीस, अगर आपको दस्त है तो आप चाय पत्ती एक चम्मच पानी के साथ खा लें, बहुत जल्द आपको आराम मिलेगा। जो चाय पत्ती है उसको आपको फाकी लगानी है। नंबर तैंतालीस, यदि आपको ज़्यादातर सर में दर्द रहता है तो आपको पालक का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर फोर्टी फोर, एलोवेरा को बीच से काट लें, फिर अपने चेहरे पर पाँच मिनट तक रोज़ शाम को सोते समय मालिश करें और सुबह उठकर चेहरे को धो लें। यदि आप रोज़ाना ऐसा करते हैं तो इससे आपके चेहरे के सभी दाग, धब्बे, झाइयाँ और झुर्रियाँ दूर होकर आपके चेहरे पर ग्लो आने लगेगा। नंबर फोर्टी फाइव, यदि आप किसी पार्टी या फंक्शन में जा रहे हैं तो उसमें जाने से पहले अगर आप चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो चाहते हैं तो संतरे और नींबू के छिलके का पाउडर दूध में मिलाकर 10 से 15 मिनट तक चेहरे पर लगा कर रखें। सूखने के बाद हल्के हाथों से रगड़कर चेहरे को धो लें। इससे चेहरे पर एकदम नया निखार आ जाता है। नंबर छियालीस, यदि सर में रूसी या फिर डेंड्रफ बहुत ज़्यादा हो गई है तो इसके लिए आप खट्टे दही को अपने सिर पर लगाएं, हल्के हाथों से मालिश करें, आधा घंटा रखने के बाद सिर को धो लें। इससे रूसी जो है आपके सिर की वो दूर होने लगेगी। नंबर फोर्टी सेवन, मेथी के पत्तों को पीसकर चेहरे पर लगाने से मुहासे, दाग धब्बे मिट जाते हैं और चेहरा निखरने लगता है। फोर्टी एट, यदि चावल खाने से आपको बदहजमी की समस्या होने लगती है तो आप चावल खाने के बाद नारियल की गिरी खा लें। नंबर फोर्टी नाइन, बच्चों को रोज़ाना किशमिश खिलाने से उनका शरीर स्वस्थ रहता है। फिफ्टी, रोज़ाना खाने में एक चम्मच इमली की पत्तियों की चटनी बनाकर खाएं, इससे भूख बढ़ने लगती है और खाना भी जल्दी हजम हो जाता है।
फिफ्टी वन देख लेते हैं दोस्तों, उबले चने की रोटी या फिर भुने चने खाने से पाचन शक्ति बढ़ती है। इसके सेवन से आपकी जो शारीरिक शक्ति होती है वो भी बढ़ने लगती है। फिफ्टी टू, नींबू और प्याज का रस ठंडे पानी में मिलाकर पीने से लाभ मिलता है। फिफ्टी थ्री, अगर सर्दी से बुखार हो रहा है तो एक ग्राम अजवाइन कूटकर कपड़े में छान लें और इसे पोटली में बांधकर सूंघें, आराम मिलेगा। फिफ्टी फोर, यदि आपका पेट लगातार मोटापे की तरफ बढ़ रहा है तो चीनी, सफ़ेद चावल और मैदे से बनी हुई चीज़ों को खाना कम कर दें। फिफ्टी फाइव, यदि आप बेचैनी और थकावट महसूस होती है तो अनार के जूस में नींबू डालकर पिएं। फिफ्टी सिक्स, पानी में अदरक उबालकर सुबह शाम पीने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। फिफ्टी सेवन, यदि आपको लगातार चक्कर आ रहे हैं तो काला नमक वाला पानी पिएं, इससे चक्कर आने बंद हो जाएंगे। फिफ्टी एट, यदि आप रोजाना इलायची का सेवन करते हैं तो इससे आपको एसिडिटी, अपचन, पेट में ऐंठन की समस्या नहीं होती। फिफ्टी नाइन, दूध में नमक मिलाकर पीने से खून की कमी दूर होती है। सिक्सटी, यदि आप वजन कम करना चाहते हैं तो आप अपने खाने में जैतून का तेल इस्तेमाल करें।
सिक्सटी वन, यदि आपको रात में सोते समय डरावने ख्वाब आते हैं, सपने आते हैं, तो अपने बिस्तर को रोजाना झाड़ कर सोया करें। सिक्सटी टू, यदि पेट में सूजन की समस्या है तो खाली पेट अनार खाएं, इससे सूजन जल्दी खत्म होती है। सिक्सटी थ्री, रोजाना रात को सोने से पहले चेहरे पर गुलाब का अर्क लगाने से चेहरा जल्दी बूढ़ा नहीं होता। तो दोस्तों आज के लिए इतनी ही जानकारी। आशा है दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो थोड़ा भी पसंद आया तो लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर लें। वीडियो देखने के लिए।